पाठ सोलह, sachha baalak. बहुत पुरानी बात है। यात्रियों का एक बड़ा काफिला ऊंटों पर सामान लादकर बगदाद की ओर जा रहा था। काफिले में सात आठ वर्ष का एक बालक भी था। रास्ते में डाकुओं ने काफिले पर हमला कर दिया। वे लूटपाट करने लगे। बालक चुपचाप एक तरफ़ खड़ा यह तमाशा देख रहा था। एक डाकू की नज़र उस पर पड़ी। डाकू ने बालक को पकड़कर पूछा।
क्या तेरे पास भी कुछ है?
बालक ने निडर होकर उत्तर दिया।
हाँ, मेरे पास चालीस अशरफियाँ हैं।
डाकू हंस पड़ा। उसे विश्वास ही नहीं हुआ। वह बालक को अपने सरदार के पास ले गया और बोला,
सरदार ये लड़का कहता है कि इसके पास चालीस अशरफियाँ हैं।
क्यों रे लड़के, क्या तू सच कह रहा है?
सरदार ने पूछा। बालक ने कहा,
जी हाँ, ये सच है कि मेरे पास चालीस अशरफियाँ हैं।
अच्छा दिखा, कहाँ है अशरफियाँ?
सरदार ने कहा। बालक ने अपनी सदरी यानी जैकेट का अस्तर फाड़कर छिपाई हुई अशर्फियाँ निकालकर सरदार को दिखा दी। सरदार को बड़ा आश्चर्य हुआ।
इस तरह अस्तर में सिलकर अशरफियाँ किसने छिपाई थी?
मेरी माँ ने अशरफियाँ छिपाते हुए माँ ने कहा था कि ऐसे रखने से किसी को इनका पता नहीं चलेगा।
बालक ने उत्तर दिया।
फिर तुमने अशरफियों की बात हमें क्यों बता दी?
सरदार ने पूछा। बालक बोला,
चलते समय माँ ने यह भी तो कहा था कि कभी झूठ मत बोलना, इसलिए मैं झूठ कैसे बोल सकता था?
बालक की बात का सरदार के मन पर बड़ा प्रभाव पड़ा। वह सोचने लगा,
ये बालक कितना सच्चा है। माँ की बात मन से मानता है। मुसीबत के समय भी इसने झूठ नहीं बोला। एक हम हैं जो भगवान के बताए रास्ते पर भी नहीं चलते। हम झूठ बोलते हैं, लोगों को लूटते हैं, मार काट करते हैं।
यह सोचकर उसकी आँखें भर आईं। सरदार बोला,
आज से हम कसम खाते हैं कि भगवान के बताए रास्ते पर चलेंगे। कभी भी लूटपाट और मारकाट नहीं करेंगे।
सरदार ने बालक को गले से लगा लिया। उसने यात्रियों का लूटा हुआ सामान भी उन्हें लौटा दिया। इस बालक का नाम था अब्दुल कादिर। आगे बड़ा होकर यह बालक एक महान संत हुआ।